नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं सीजेड राइस कैप्सूल के बारे में, इसके फ़ायदे, नुकसान और इसे कैसे इस्तेमाल किया जाता है, कितने दिन तक इस्तेमाल किया जाता है, इन सभी बातों को भी इस वीडियो में बताएंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन उससे पहले दवाइयों की जानकारी पाने के लिए Apna Doctor Raj को कीजिए Subscribe, साथ में घंटी वाले निशान को दबाना ना भूलेगा। दोस्तों सीजेड राइस कैप्सूल आते हैं इनिंग्स कंपनी के, आप थोड़ा देख नहीं पा रहे क्योंकि छोटा छोटा लिखा हुआ है, Innings pharmaceutical private limited company के, और इसका एमआरपी है एक सौ अठारह रुपये चार कैप्सूल का। और जो इसमें सॉल्ट होता है वो है इसमें कोल कैल्सीफ्रोल यानी कि विटामिन डी थ्री साठ हजार I U. तो दोस्तों चलिए अब बात कर लेते हैं इसके यूजेस की, किस काम में इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों इसका उपयोग हमारे शरीर में होने वाली विटामिन डी थ्री की कमी को पूरा करने के लिए किया जाता है, यानी कि कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए किया जाता है। और इसका उपयोग हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए, जो हड्डियों की कमजोरी आ जाती है जिसकी वजह से बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो जाती है शरीर में, उसको ठीक करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों इसका उपयोग ऑस्टियोपोरोसिस जैसी खतरनाक बीमारी को ठीक करने के लिए किया जाता है। दोस्तों ऑस्टियोपोरोसिस में क्या होता है कि हड्डियां इतनी ज़्यादा कमज़ोर हो जाती हैं कि कई बार तो वो अपने आप टूटने लगती हैं या फिर हल्का सा धक्का वगैरह लगने की वजह से भी हड्डियां टूट जाती हैं, तो उस कंडीशन में इसका इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों इसका उपयोग जोड़ों का दर्द, गठिया, जोड़ों से हड्डियों से कट-कट की आवाज़ आना, उठते उठते बैठते समय दर्द होना हड्डियों में, या फिर रूमाटाइड की अर्थराइटिस की प्रॉब्लम है या फिर ऑस्टियोआर्थराइटिस की प्रॉब्लम है, उस कंडीशन में भी इसका उपयोग किया जाता है। कमर का दर्द, मांसपेशियों की कमजोरी, अनीमिया जैसी कंडीशन, जैसी बीमारियों को ठीक करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों इसका उपयोग सूखा रोग में भी किया जाता है। दोस्तों सूखा रोग में कमजोरी आ जाती है पेशेंट को बहुत ज़्यादा और वो सूखता जाता है, थकावट महसूस होती है, उसको चक्कर आने लगते हैं, भूख नहीं लगती है, उस कंडीशन में भी इस कैप्सूल का उपयोग किया जाता है। बहुत ही बढ़िया इसका रिजल्ट होता है। दोस्तों इसका उपयोग घुटनों के दर्द को ठीक करने के लिए भी किया जाता है। ये जो हमारे शरीर में जो कैल्शियम की कमी हो जाती है उसको पूरा करके घुटनों के दर्द वगैरह से, जोड़ों के दर्द से आराम दिलाता है। दोस्तों इसकी डोज की बात करें तो इसमें जो चार कैप्सूल की पैकिंग आती है इस प्रकार से होती है, जैसा कि आप देख पा देख पा रहे होंगे। ट्रांसपेरेंट ये कैप्सूल होते हैं, बहुत ही बढ़िया लगते हैं देखने में। तो दोस्तों इसका एक कैप्सूल लेना होता है हफ्ते में एक बार, यानी कि ये एक महीने का कोर्स के हिसाब से <clears throat> एक डब्बी में चार कैप्सूल डालते हैं कंपनी और इसे लगातार तीन से चार महीने तक इस्तेमाल करने को डॉक्टर बोलते हैं। दोस्तों, इसका इस्तेमाल आपने अपनी मर्जी से कभी भी नहीं करना होता है, क्योंकि इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, कुछ नुकसान भी होते हैं। जैसे कि इसको लेने से उल्टी, घबराहट, मतली, सिर दर्द, चिड़चिड़ापन, चक्कर आना और शरीर में खुजली वगैरह होना, ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो इसे आप अपनी मर्जी से इस्तेमाल कभी भी ना करें। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।